हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग बात कर रहे हैं SSC CGL 2024 में वैकेंसीज की RTI REPLY का, तो आज जो है दोस्तों मैं आप सभी के सामने दो RTI REPLY लाया हूँ, जिसमें पहला जो है ASO in CSS का है और दूसरा जो है ऑडिटर की जो है वैकेंसीज का RTI REPLY आया है। तो वो दोनों हम लोग देखेंगे। हालांकि इसके पहले मैंने थोड़ी देर पहले जो है वीडियो डाली थी जिसमें CSS के बारे में थोड़ा बता दिया था, लेकिन वो मैंने शॉर्ट में बताया था। अब जो है डिटेल में हम लोग बात करेंगे। तो ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और उससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि दोस्तों अगर आप सबको हमारा मेहनत अच्छा लग रहा हो, डेली मैं आप सबके लिए कोई ना कोई RTI ला रहा हूँ और एक एफर्ट के साथ आप सबको अवेयर करा रहा हूँ वैकेंसी से, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि जो भी वैकेंसीज की RTI REPLY या फिर जो भी अपडेट होती है मैं वहाँ पर सबसे पहले अपडेट करता हूँ, तो उसको आप ज्वाइन कर लेंगे तो सबसे पहले आप अपडेट हो सकेंगे। साथ ही साथ वहाँ पे एक फ़ायदा और है कि मैं वहाँ पे डेली जीएस का और जो है इंग्लिश का क्विज कराता हूँ। दिन में जो है जीएस का क्विज होता है और शाम के टाइम में जो है इंग्लिश का क्विज होता है। तो आपसे भी उस क्विज को भी अटेम्प्ट करेंगे जिससे आपकी प्रिपरेशन जो है बेहतर हो पाएगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को LIKE कर दिए फटाफट और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अगर आप सभी को हमारा एफर्ट अच्छा लग रहा हो तो। तो दोस्तों ये जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं RTI REPLY और वैकेंसी 8000 प्लस। तो अभी तक की जितनी वैकेंसी, इसके पहले मैंने जितने भी RTI REPLY आप सबको बताए हैं, चाहे वो जीएसटी इंस्पेक्टर हो गया, चाहे वो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हो गया, चाहे वो आज जो दो हम लोग RTI की बात कर रहे हैं, ये सारा कुछ मिला के जो वैकेंसी 8000 प्लस हो, हो गई हैं। तो चलिए देखते हैं कि ASO in CSS और ऑडिटर में कितनी वैकेंसी इस बार की RTI REPLY में आया है। तो आप सभी देख सकते हैं डेट ऑफ एक्शन जो है ये ASO in CSS की जो है डेट ऑफ एक्शन है 17/5/2024, यानी कि आज ही की बात है, ये आज ही का RTI REPLY है। तो रिप्लाई में क्या गया, the CPIO CSIA is concerned with cadre management of ASO grade of CSS. The information provided here is limited to that extent only. Vacancy reported in the grade of ASO in CSS for CGLE 2024 to SSC total 930, यानी कि जो CGL 2024 में जो है ASO in CSS की जो वैकेंसी अभी तक रिपोर्ट की गई है वो 930 है, जिसमें UR की 377 यानी कि 377 है, EWS की 93 वैकेंसी है और OBC की जो है 251 वैकेंसी है, SC की जो है एक सौ उनतालीस वैकेंसी है और ST की 70 वैकेंसी है। ये तो रहा आ, आज का जो RTI REPLY है। हालांकि हम लोग थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं। तो ये देखिए मैं एक चार्ट लेके आया हूँ आपके सामने। तो देखिए SSC CGL 2024 में जो ASO की वैकेंसी है वो आप सभी देख पा रहे हैं, जो UR का 377, OBC का 251, EWS का 93 और SC का 139 और ST का 70, तो टोटल 930 वैकेंसी है। लेकिन अगर हम लोग बात करें जो CGL 2022 जिसमें वैकेंसी 36,000 आपको देखने को मिली थी, जिसमें 982 वैकेंसी थी, तो थोड़ा सा कम है इस बार। अभी ये तो शुरुआती डाटा है, अभी आगे चल के वैकेंसी बढ़ेंगी, जब तक बढ़ेंगी जब तक आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का रिजल्ट नहीं आ जाता है। ठीक है, और CGL 2023 में 692 वैकेंसी थी।
ठीक है। तो और एक चीज़, ये हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप इसको ज्वाइन कर लेंगे at the rate target Adda study double zero three six. हालांकि इसका लिंक जो है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। उसके बाद अब जो दूसरी बात कर रहे हैं SSC CGL 2024 में, SSC CGL 2024 में ऑडिटर CGDA की वैकेंसी का। तो ये जो RTI reply आया है ये बहुत ही खतरनाक रिप्लाई है, जिसको आप सभी देखेंगे तो फिर और पिछले साल के रिगार्डिंग जो भी देखेंगे तो चकाचौंध में रह जाएंगे कुल मिला के, ठीक है। तो देखिए वैकेंसी जो टोटल अभी तक आई है ये 1799 वैकेंसी है। हालांकि ये जो अभी कैटेगरी वाइज इसका डाटा नहीं मिल पाया है, लेकिन जो SSC CGL 2024 में ऑडिटर CGDA की वैकेंसी है वो RTI के थ्रू जो पता चला है वो 1799 वैकेंसी है। अगर हम लोग बात करें पिछले ट्रेंड में क्या था, तो CGL 2021 में जो इसकी 989 वैकेंसी थी, CGL 2021 की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और CGL 2022 में अगर हम लोग बात करें 42 वैकेंसी थी, और जबकि अगर बात करें CGL 2023 में तो इसकी जीरो वैकेंसी थी। और आपसे पता होगा CGL 2022 में लगभग लगभग 8000 वैकेंसी आपको देखने को मिली थी, जिसमें PSA की वैकेंसी नहीं थी। और जो PSA की जो है, PSA की जो मैंने RTI लगा के रखी है, काफ़ी लोग उसको कमेंट कर रहे हैं कि ये बता दिए, तो जैसे ही रिप्लाई आएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। ED का भी मैंने लगा के रखा है, जैसा ही उसका रिप्लाई आएगा मैं आपको बता दूंगा। तो इसलिए चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, और ये टेलीग्राम जो है जो लिंक आपको दिख रहा है इसको जरूर ज्वाइन कर लिए, ताकि वहाँ पे फटाफट जो भी अपडेट आए वो आप सभी उस अपडेट को देख सकें और डेली जो है क्विज को अटेंड कर सकें। तो ये रहा, आप सभी देख पा रहे हैं ऑडिटर में जो है टोटल 1799 वैकेंसी। आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी वैकेंसी है, जो अभी तक की सबसे ज़्यादा CGL 21 में 989 के बजाय अब 22 में देख रहे हैं 42, 23 में तो थी ही नहीं, ठीक है। अगर वही फिर उसके बाद ये आप देख सकते हैं जो CSS वाली 930 है, 982, 692, तो ये चीज़ें हैं। और ये RTI reply है CSS का। तो कुल मिला के आप सभी इसको देख पा रहे होंगे, जिसमें अगर वैकेंसी अगर हम लोग बात करें तो लगभग लगभग 8000 प्लस है। हालांकि एक दो दिन में मैं एक, एक बड़ी वीडियो लाऊंगा जिसमें आप सबको अभी तक जितनी भी RTI reply हैं, जितनी भी वैकेंसी की बारे में पता चला है, वो सारा कुछ कंपाइल करके मैं आप सबको दिखाऊंगा और देखेंगे हम लोग कि कितनी वैकेंसी अभी तक हो चुकी हैं। तो ठीक है, इस वीडियो में इतना है दोस्तों।